बारत के वित्तमंत्री निर्मला सितारामजी ने इंफ्रोस्ट्रक्चर को हाइस प्रियरिटी दिया है हमारा बजेट भी काफी बड़ा हुआ है जिसके कारण आने वाले समय में हिंदुस्तान के रोड इंफ्रोस्ट्रक्चर में जो हमने निर्धार वेक्ते किया है कि वर्ल स्टैंडर्ड के रोड बनेंगे वो उद्धिष्ट हम निश्चित रुप से पूरा कर सकेंगे ग्रीन एनर्जी ग्रीन पावर हर जगप और जो ग्रीन बात के उलेक किया गया वो हमारी एकालोजी और इन्वार्मेंट को प्रोटेक्ट करने के दूर्टे से एक बहुत बड़ी पहल है मैं मानता हूँ कि इस बज़ेट की विश्चता ये है कि हमारे आम आदमी के जीवन में जो एर पॉलूशन वाटर पॉलूशन के समस्या गंबीर है वो ग्रीन एप्रोच के करण निश्चित रूप में हमारे क्वालिटी लाइप में काफी बड़ा सुधार होगा मिडिल क्लास के बारे में सोचैने जाता था इस बार पहरी बार मिडिल क्लास को भी काफी रहत दी गई है गाव गरीब मजदूर और किसान का कल्यान करने वाला और प्रधान मंत्री मोदी जी के नितरुतों में आतमंदिर बर भारत का सफना पूरा करने वाला और हिंदुस्तान को वर्ड की एकोनॉमी में एक सुपर एकोनॉमिक पावर बनाने के लिए ले जाने वाला ऐसा ये बजेट है स्क्रैपिंग के लिए जो विशेश रुप से हमारी रिसाइक्लिंग इंडस्ट्री थी उसके बारे में राज्य सरकार और भारत सरकार दोनों जगब अब नई गाड़ी आएगी जिससे प्रदूशन कम होगा और निश्चित उपसे स्क्रैपिंग के कारे को भी काफी बड़े से शुरुवात हो जाएगी बहुत अच्छा बजेट निर्मला जी ने दिया है मैं उनका बहुत बहुत अधिनन करता हूँ और ये बजेट प्रदान मंत्री मूदी जी के नेत्रूत्व में हिंदूस्तान को भविश्य में प्रग्यत्य विकास की और ले जाएगा अईसा भी श्वास्वेक्त करता हूँ